इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। लपला 10 tablet एक दवा है जो आपके पेट में उत्पादित acid की मातरा को कम करती है। इसका इस्तेमाल पेट और आंग के acid से संबंधित रोगों जैसे acid reflux, peptic ulcer, disease और बहुत अधिक acid बनने से जुड़े पेट के कुछ अन्य रोगों के इलाज के लिए किया जाता है। लपला 10 tablet का इस्तेमाल पेट के ulcer और acidity को रोखने के लिए भी किया जाता है जो की लंबे समय तक दर्ड निवारक दवाओं के उपयोग के कारण होती है। यह proton pump inhibitor यानि की PPI के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंधित है। इस दवा को हो सके तो सुभा खाने के एक घंटे पहले लिया जाना चाहिए। डोज आपकी underlying condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी। अगर आपके लक्षन जल्दी से ठीक हो जाते हैं, तब भी आपको निर्धारित अवधी तक इसका सेवन जारी रखना चाहिए। आप समय समय पर काम मातरा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं, और जैसे चाय और कॉफी जैसे कैफीन युक ड्रिंक्स और मसालेदार या फैटी खाना खाने से बच सकते हैं। इस दवा के साथ देखे जाने वाले सबसे सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, सिर्दर्द, पेट फूलना यानि की गैस बनना और डायरिया यानि की दस्ट शामिल हैं। ये लक्षन आमतोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते, तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। लंबे समय तक इस दवा के इस्तिमाल से साइड इफेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है। उदाहरन के लिए एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का इस्तिमाल आपके हड़ी के फ्रेक्चर का जोखिम बढ़ा सकता है, विशेश रूप से हाई डोज के साथ। घडियों की क्षती यानि की ओस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों जैसे केल्शियम और विटमिन D सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर संबंधी गंभीर समस्याएं हैं, HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं और अतीत में इसी तरह की दवाओं से कभी अलजिक रियेक्शन हुए या हड़ी के नुकसान यानि की ओस्टियो परोसिस से पीडित है तो आपको अपने दॉक्टर को बताने की जरूरत है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और सा साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद